हेलो गाईज, वेलकम बेक टो एन न्यू व्लोग, आज को व्लोग में मैं बताने वाला हूँ मेरे पूरे घर का इंट्रो, आउट्रो, पूरा को एवरिटिंग, हब कुछ तो वीडियो में बने रहिए और आखरी तक देखते रहिए ये है मेरा होम टूर, तो वीडियो को दिखाता हूँ, वो कॉलपसिवल गेट से पहले शुरू करता हूँ, यह है कॉलपसिवल गेट के अंदर और यह है सेड़ी उपर जाने का और इसके नीचे अभी के फिलाल के लिए स्टोर रूम टाइप के बन चुका है, यहाँ पे सब यह धान रखा हुआ है, वो पेंट क ग्रिल जो दिखाता हूँ, कहाँ पर लगावा था, यह सेड़ी है उपर जाने का, खेड़ के हमाले धर फेले इतने बड़े बड़े सब खड़ की है, इसके नीचे खड़ की है, यह गेट बताया था, आप कॉलपसिवल गेट के बाहर एक ऐसे शिल्ड वाला गेट है, बिल आने के बाद यही है, ड्राइंग रूम, वो फ्रीज रखा हुआ है, टेवल चेर, सब कुछ रखा हुआ है, एक बेसीन, और यहाँ पे थोड़ा से शिलफ बना हुआ है, इसके उपर समान रखते है, अम दब तो यहाँ पे यह सिलाप आपको दिखा दिया, और यह है हरीकन जिसको नहीं पता है, यह हरीकन है, जो अभी भी हमेरे गर पर काम आते हैं जब लाइट चलिया थी रात को, इसको चलाते हैं, और यह बहुत पुराने जमाने से जो लोग पैचानते हैं, उनको पैचान में आएगा, नहीं तो नहीं लोग इसको नहीं आएगा, यहाँ पे स्टोर रूम, यह वश्रूम है, और यह स्वीच यहाँ पे, बेसी में आपे, और जिस्ट वश्रूम के अंदर भी वह बहुत पुराना स्टाइल, अब क्या देखा हूँ, जब यह एंट्री लेते हैं, तो एक राइट साइट एक गेट होता है, और एक लेट साइट गेट, और यह अगर ड्राइंग रूम है, तो ड्राइंग रूम के इधर यह किचन है, और मम्मी कुछ तो बना रही है, खाना है न, क्या बन रहा है इस खाने में, प्रॉन, प्रॉन बन रहा है खाने में, और यह देख से हो, यह हो गया हमारा किचन, जस्ट वह वाश्रूम उस से किचन और यह है फ्रेंट डोर लग बेकवर्ड डोर इधर से कर हम बाहर आते सो बाहर यह दिखता है पूरा व्यू जो हमेशे आपको दिखाता हूं और वह हमारा बहुत पुराना घर जिसमें हम लोग कभी 2000 साल से पहले रहते थे और वह अभी तक तोड़ा नहीं है और इस में बूई जबूये सारे Quinn पेड है फ्लावर लगते इस में इदर है तुल्सी का पिड़ यह तुल्सी है और तुल्सी के फी फंते फनाव वहार का पैड है दा आम का यह मतलब मलग में बहुत पहले एक तुलसी मंदिर बनți वनिवार थह वो तुलसी मंदिर सके पीछे वह वोयह से फिक को यह जो आप सके और इधर है आम का पेड़ इधर प्पीटा का पेड़ वो आश्मान और यह है इधर के सामने का विव ठीड़ है अब आपको दिखाता हूं कि यह गर के अंदर से अंगं से घर कैसे दिखता है। अंगेन से कुछ घर ऐसे दिखता है है old एक अगए अके लिक पूर ऑब का तो चलिए में घर के अंदर भी दिखाता हूं कि की घर के अंदर कहा है अभी तक दुक्छाइब यह पर चुलिएम और एग तरुम और ऐसे मत सोचन्स क्या है और यह रोम के अंदर एक अजिक सायद में करें के लिए जगाए है यहां सारे मयों की कपड़े है सब मेरे कपड़े जादा रहे से इसमें बैक में और यह अन्दर भी रखने का जगाए है जो कि मैं नहीं नहीं दिखाना चाहता हूं एक बुक्षल्फ था और यह बुक्षल्फ बहुत जादा गंदा हो था इसलिए मैं में साडी से ढग दिया है एक पोट्रेट्स है ऐसे वल माउंट करने के लिए और एक टीन का बॉक्स है टीन का बॉक्स देख सकते हो और टीन का सब्सक्राइब करने के लिए और देख सकते हो इसमें क्या का चीज रखा हुआ है बाकी यह अगर ऐसा है इसको मैं अगर हुटा देता हूं तो अब देख सकते हैं इसका लुक्स कुछ ऐसा आता है इसका खाट का और खाट का लुक्स के बाद इधर एक खहड किये धर vivid khiキュaяс मैं इस खर के लिए इतना ही काफी है इस घर से निकल के फिर यूम आते यह नंका का यह रोम दिखाता हूं यह रूम में पूर्देवत्व देवत्व क्यासन बगरा सब यहां पर कप्ड़े टांगने के लिए सब यहां पर है ठीक है देख लो हमारे घर बिल्कुल नया चले इतना हाइफाई नहीं है तो यही है मेरे घर का रूम टूर देख लिए आपने लोगोंने बस तो यह रूम टूर वीडियो आपको कैसे लगा जरूर बताना कमें अगर कुछ और भी देखना है या फिर कोई चीज आपको सही लगा अच्छा लगा बुरा लगा वो भी कमेंट में बता सकते हो बाकी मिल आपको सही लगा बुरा बताहिए को लगा वूम है यह कि वीडियो दोगियो के लिए कर दूर लगा बूम पता है लगा है यह है विए